आज अपनी साथे शे बॉलेवड ना माच्च में जॉन अब्राम अनिती अमदाबाद आवे अचे फिटनेस टिप्स आप आप माटे तो चालो तेमनी पास यती जानिये वेलकम तु वी टीवी थैंक्यू जॉन अब्राम आप अज अमदाबाद आए फिटनेस टिप्स देने के लिए अमदाबाद को तो क्या देना चाहेंगे इसके बारे में अब क्या कहें यही कहना चाहता हूं कि अमदाबाद में अभी बीस्टार जिसे जिम आई है जो मेरे अब क्या बट लगी बहुत लगी कि उनके पास एक ऐसी जिम है और उनको यही कहना चाहता हूं कि उनको प्रुटसाही देना चाहता हूं कि आके वोर्काॉट करें आप है अपर एक गुजरात में टेंड़स ही है कि जिम शुरू होते है लोग जिम करना चालू करते है और फ कि अगर आपकी जो मुवीज है आपका जो शेडियूज है उसमें आप कैसे तरह से वर्क आउट करते हैं और इसाब से गुजरातियों क्या टिप्स दिना चाहेंगे नहीं आपको भी यह फॉलो करना चाहिए जिनको यह कहना चाहता हो कि गुजरात में जादतर वेजटेरियन लोग है तो उनको यह कहना चाहता हो कि वेजटेरियन फूद अच्छा है लेकिन स्टीम्ट और बॉइल वेजटेबल्स हेल्दी यह है वालिटल मसाला हेल्दी डालके लेकिन जादतर इतना शक्कर और तेल डालके वो शायद हर रोज हेल्दी नहीं होता है और इसके अलाव अब वरकाओट करना उसका मतलब यह नहीं के सिर्वजन उठाना वरकाओट करने का मतलब है अब जिम में योगा करे क्रोस्फित करे फंक्शनल को ट्रेनिंग सब कुछ कर सकते हैं और यह थिंग आद वाल्यू तो यह लाईफ तो यह लाईफ सर्काल एक कॉंट्रवर्सी आप लोग अपने आपको फिट रखे क्योंकि अगर आपको बॉड़ी सही रखे तो आपकी सोच भी साफ हो जाएगी और यूल बेटर हुमन बींग्स जीम तो आपने जीम की टिप दे दी पर यू आर रियली जैंटल मैं एंड एवरी मैं शुद बी लाईक यू तो यंग्स्टर्स है ना उनको जीम की टिप्स तो दे दी पर आप जैसा अच्छा इंसान बनने के लिए उने क्या गरना चाहिए वह एक बताएग जिस्तिंग के मैं मिडल क्लास हूं, मेरे वैल्यू बहुती मिल्द क्लास है और मैं यंग्स्टर्स को यह कहना हुँ कि बी जिसके पास जाधा पैसा होता है उसका मतलब यह नहीं होता है कि वह जाधा कultured है, КULTURE अपने वैल्यू से होता है, कीप यह वैल बैल्यूस से होता है , तो कीप य मैं लाओ